जांजगीर चांपा जिला के पामगढ़, जहां महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका भर्ती में बड़ी गड़बड़ी किए जाने के मामला सामने आया है। वहां अपने लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए नियम कानून को दरकिनार कर दिया गया। यहां तक कार्यकर्ता सहायिका भर्ती प्रक्रिया के दौरान ही लगभग अधिकांश केंद्रों में दावा आपत्तियां लगाई गई, लेकिन अभी तक उनका निराकरण नहीं हो सका है। इसका जवाब शिकायतकर्ताओं को आज तक नहीं मिल सका। आपत्तियां महिला एवं बाल विकास विभाग पामगढ़ कार्यालय में ही दब कर रह गई। शिकायतकर्ताओं का कहना है, उनकी दावा आपत्ति में क्या निराकरण किया गया, इसका जवाब उन्हें नहीं दिया गया। दावा आपत्ति के निराकरण के संबंध में जब भी विभागीय अफसरों से जवाब मांगा गया तो सीधे नियमों का हवाला देकर उनका मुंह बंद कराने की कोशिश की जाती रही है। दावा आपत्ति का निराकरण अगर की गई होती तो निश्चित रूप से जवाब दिया जाता। इधर इस पूरे मामले में इस बात का खुलासा हुआ है कि भर्ती प्रक्रिया में गड़बड़ी कर अपने लोगों को नौकरी दिलाने में कुछ जनप्रतिनिधियों का हाथ है, जो भर्ती प्रक्रिया में शामिल थे। महिला एवं बाल विकास विभाग अधिकारियों के ऊपर दबाव रहा। अब मीडिया में बात सामने आ गई है तो अधिकारी लोग कह रहे हैं कि ऊपर से दबाव था, इसलिए उन्हें ऐसा करना पड़ा है। अगर हम बात करें पामगढ़ में कार्यकर्ता सहायिका भर्ती की, तो विकासखंड के आंगनबाड़ी केंद्र क्रमांक पाँच पनगांव रोड भौतरा और चंडीपारा के उरैयापारा आंगनबाड़ी केंद्र में आठवीं कक्षा की जिस अंक सूची के आधार पर सहायिका पदों पर नियुक्ति दी गई, उस अंक सूची ही को ही फर्जी बताया जा रहा है। शिकायतकर्ताओं को सूचना के अधिकार के तहत मिले दस्तावेज से खुलासा हुआ है। अशासकीय लक्ष्मीबाई उत्तर माध्यमिक विद्यालय करमंदा विकासखंड बलौदा की आठवीं कक्षा की अंक सूची लगाई गई है और उसी के आधार पर नियुक्ति दी गई है। उस विद्यालय में आठवीं क्लास की पढ़ाई होती ही नहीं है। स्कूल नौवीं से बारहवीं तक ही संचालित होता है। वहीं अशासकीय महारानी लक्ष्मीबाई उत्तर माध्यमिक विद्यालय बलौदा का कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। विकासखंड शिक्षा अधिकारी बलौदा के द्वारा भी पूरे ब्लॉक में उक्त नाम का कोई स्कूल वर्तमान में संचालित नहीं होने की जानकारी लिखित में आरटीआई के तहत दी गई है। चौंकाने वाली बात तो यह है कि वहां आंगनबाड़ी केंद्र पाँच पनगांव रोड भौतरा और आंगनबाड़ी केंद्र उरैयापारा चंडीपारा में दो सहायिकाओं की नियुक्ति हुई। दोनों के आठवीं अंक सूची में एक ही डीओ के हस्ताक्षर हैं, जबकि एक अंक सूची 2006 में बनाई गई है और दूसरी अंक सूची 2009 में बनाई गई है। यहां तक प्रतिशत भी तिरानवे तिरानवे अंक दिए गए हैं। डीओ के सिग्नेचर के अलावा अंक सूची में संस्था प्रधान, सचिव, पूर्व माध्यमिक परीक्षा और मूल्यांकन केंद्राध्यक्ष के हस्ताक्षर भी नहीं है, जबकि सभी के हस्ताक्षर रहते हैं। प्राप्तांक का कॉलम भी खाली है। दोनों अंक सूची की हैंड राइटिंग भी एक ही प्रकार की है।
तारावती कश्यप ने सूचना के आधार पर रानी बाई उत्तर माध्यमिक विद्यालय करमंदा विकासखंड बलौदा के प्राचार्य से गंगाबाई कुर्मी पिता राम प्रसाद माता त्रिवेणी बाई की वर्ष 2009 में उत्तीर्ण कक्षा आठवीं की सत्यापित प्रति मांगी थी, जिस पर संस्था प्राचार्य के जवाब लिखित में दिया गया, जिसके मुताबिक उक्त छात्रा की आठवीं अंक सूची हमारे संस्था लक्ष्मीबाई उत्तर माध्यमिक विद्यालय करमंदा विकासखंड बलौदा के द्वारा नहीं बनाया गया है। सन 2006-7 से 2012-13 तक लक्ष्मीबाई उत्तर माध्यमिक विद्यालय करमंदा विकासखंड बलौदा में नौवीं से बारहवीं तक की कक्षा संचालित हो रही थी, तो ऐसे समय में वहां कक्षा आठवीं की अंकसूची कैसे बनी? वहीं बताया जा रहा है कि जब भी जनप्रतिनिधियों की मीटिंग होती है तो जिन जनप्रतिनिधि महिला हैं वहां उनके पति लोग बैठक में शामिल होते हैं। यदि महिलाओं को बैठक में शामिल भी की जाती है तो उन्हें बोलने नहीं दिया जाता, उनके पति देव ही सारे काम करते हैं और महिला जनप्रतिनिधि चुपचाप बैठी मूक दर्शक बनी रहती हैं।